क्या नाम है तुमारा सोनु कुमार अचा करते क्या हो पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं पढ़ते हो और पढ़ाते भी हो अब माइक कैसे ले लियो रिपोर्टिंग भी करते हो क्या माइक आप दिये हैं हम दिये हैं माइक अब हम रिपोर्टिंग कहा करते हैं तुम रिपोर्टि लेकिन तुम को पढ़ना है क्योंकि हम यह नहीं की हमारे पीता को बने ज्ट में सब दिन के लिए के लिए दिए लेकिन कानून यह भी बंधन भी आप हुए तो कानून जो कहें बेचने वालों को सभी को तो है सजा देना है आचा उसरा पीते हैं इसलिए तुम पढ़ नहीं पा रहे हो पैसा दू दिन पर तीन दिन पर दही बीखता है तो मने थोड़ा सब एक सबता में कम सकम दू दिन पी लेते हैं तो मने इसलिए घर में जगड़ा होता और मने उतना अच्छा से हमको पढ़ाई नहीं मिल पाथ कितने बच्चे हैं आपके दू को और बेटी ना दो बेटा है अब पती क्या करते हैं असरा भी पीते हैं क्या अब प्याकिन तो नहीं मतलब कोई-कोई पिला दलकी था कोई-कोई पिला देता है ऐसे तो लाटत आपको पता है कि आपका बेटा जो है पूरे दुनिया में तहलका मचा दिया है पता हमें गलिया मुख मंतरी के रैली में कईसे घुच गाए थे हम को समचार मिला हम जब प्लकर आए हैं है तो हमको समचार मिला कि मान्य मुख मंतरी शरी नितिस कुमार जी अबने पतनी की पुन्य जन्मति थी पुन्य पुन्य तीथी पर कल्यान विखाये हैं उनका बाटका में हम फोटू भी देखे हैं तो हम सोचे कि अब तो इस चल गए होंगे अब किसे हम बात रख सकता है पिछला बार गये थो तो भा मुख मंतरी जिभी है तो बोले कि हाँ जल्दी जाओ भी पहुंच भी है हम यहां से धर फड़ते मने रसी में चली ते साइकिल कल्यान विखा तक उसके होस्पिटल तक पहुंचे वहां पर एक पुलिस वाले थे उनसे हम राइलिये कि कहां पर गए तो बोले कि घर गए मुख मंतरी जी कहां मिलेंगे तो बोले कि यहां पर उसके बाद हम समरिद्धी अस्तल पर पहुंचे जहां पर क्यूंके जो है उनके मुर्थ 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 तो जो है वहां पर पूच पहुंचे और साइकिल लगा करका हम गए तो अमको पता जाले माध्य बेद्धाल में है वहां पर गए तो कुछ मने स्योब किये और हमारे पंचायत के मुख जी भी थोड़ा सब मने पंच ए अठी स्योब किये तो हम पंचे और क्ट पनाम सर बूš बाद वो को हम को पढ़ने के लिए हिमत दी Mire्ट जो है उतना सम छम नहीं है पलाने के लिए क्योंकि उनके पास अतना रासी जमाहा नहीं हो पाता है तो बोलें कि ठीक है, तुम्हारा घर कहा है? तो महां कि निमा कोलसर तो तुम्हारे घार से मूखमंतरी जी का घर कितना दूर है। जए तो दूसे तिन क्लूमेटर हो सकता है। कि यहाँ तक माझने हितीय टिंगो आयोंसे कुलोमेटर तो में हमी फाइब क्लास में है। कर दो कर दो ना घ्मत होसला कहा से आ जाता है तुमारे उंदर इतना हीमत होसला कि जो है हम सम उनको हम देखते हैं अग अन्का अगाव्सन सुनते हैं न और मान्स देश पर हम बन्तर और हम इसुछार मंध्री परतोमाँ नहीं है थे तो वह एक लगता हूं उनका एक चैनल है तो भूले हैं कि लाहरों से डर कर नौका पार नहीं होती है और कोशिज करने बालों की अनुजे मोले होती है तो इसलिए हम सोचे कि अच्छा एक वर फेल हो गए वहां पर नहीं मिल पाएं मनें बोल करके चल गए तो अबरी मिल करके देखते हैं उसी प्रकार से हम देख गए तो हमको समस्या का सुना गया और उसके बाद डीडी सी सहाब जो है वह उनको बोला गया कि अडिमिशन करवा अब तो भूलेएं जो लो शोह में नहीं कि भागवान करें कि ऐसी माचा में हर जगा हो हर गाओं में हो और ऐसा बच्चा पाइदा करें अगर ऐसा बच्छा विहारके हर जिला में वह एक हो और इस बच्चे का अब मतलब की जो भी होगा वो सारा बेवस्था किया जाएगा और जैसे होगा सारा बेवस्था किया जाएगा चलो बाबू तुम्हारे घर चलते हैं और चल के जो है वहां पर बातचित करेंगे और कुछ जानने का प्रियास करेंगे बाकी तुम बिहार के इसकूल पर जो गालत काम हो रहा उसको रोकिए क्योंकि अब मान्य मुखमंत्री जी तो सब तरह से सही हैं उनको में कोई गलत नहीं है लेकिन आपके सारे के सारे अधिकारी भरष्ट है लगवग 90 परसेंट भरष्ट है तो सारे के सारे हैं और इस वज़ा से इन सारे बच्चों का भविश्य से नहीं बन पाता है और कहीं नहीं तो कहीं धन्य हैं वो माता पिता जो जिनोंने इस बच्चे को जन्म दिया है और जिसके वज़ा से कुछ तो सुधार हो ही जाएगा चलो संदेस पूरा करो संदेश हम यह देना चाहते हैं कि नहीं भरते हैं कि आफिमत करिया कि टेक्स सरकार का हाक होता है और तो हमारे देश में राज में विकास होती है उसा यूपी में टाड़ेयों में घालू जालूओं है तो यूसे हमता है हम घ environments ठाएक होता है रेकिन हीजारों फिर्षस्साइब हो पुरे सब्सक्राइब को चीए तो नरेंद्र मोदी जी से को हो नरेंद्र मोदी जी आपको पूरे देश में शराब बंदी और सिच्छा पर पूर्ण कड़ाई का जो कानून है उसको और दुगुना करके लागू कर देए तो तुम को रहा है कि पापा जी जेलों में जाना ही चाहिए और कुछ दिन में निकाली यो जाने चाहिए तो तुम्हारे जेल में रहाएंगे तो चाहिए ज्यादा कर देशाब के जो है पीते हैं उनको आप सिविल रहें और उनको से पकड़कर पता लिजेगी सराब अरह भाए आप लोग बर्दी का अथिने करिए अब लोग दिमाग स से काम लीजी वर्दी ये कुछ काम का है लेकिन बर्दी बर्दी पहन करका नहीं आए जब कुछ पकालने आते होंगे पैसा पैसा कोई नहीं लेंगे जो रहता है वो कभी नहीं लेना चाहिए क्योंकि कुछ सराब धंधे बाजी जो रहते हैं उनके परिवार में भाई वह परिवार को उसमें दिकत होती है और वह पैसा नहीं जुटा पारते हैं तो गलत काम करने लगते हैं तो यानि काने का मतलब है तुमारा कि सराब सब कोई छोड़ दे पूरे देश में सरा बंध हो जाए और सारा अधिकारी मंदार हो जाए अधिकारी को हम यह संदेश दना आखये ना ताली बजयी इसके लिए बहुत बढयां बढया अच्छा यह सब बाते तुमको किसी नश सिखाया है कि तुम आईसे इस यह किसी ने हम अपना जो है मेमोरी के जो रहता है नहीं थे मोड़ी तुमारा हमारा आभी लेकिन लीवर खराब होता है और चलिए ठीक है इस बच्चे के लिए आप लोग क्या कहेंगे यहीं वो बच्चा है जो बिहार के मुकमंत्री नितिश कुमार जी के आखों में आके डाल के सवाल किया और बोला कि मुझे पढ़ने का अधिकार है आप मुझे यह अधिकार दे और इसको यह अधिकार मिलेगा जैहिंद